अस्सलाम वालेकुम। हाँ, here we are with our new lecture in physics. पहला पोर्शन तो इस यूनिट का हो गया था ऑलमोस्ट। हाँ, अब मैं दूसरे पोर्शन पे आ रहा हूँ। दूसरा पोर्शन है रिलेटेड टू मैग्नेटिक फील्ड्स, ठीक है। और इस पोर्शन का यानी हमें ये देखना है इस पूरे पोर्शन में कि हम मैग्नेटिक फील्ड्स को कैसे निकाल सकते हैं, ठीक है। किसी जगह पे अगर मुझे मैग्नेटिक फील्ड का मैग्नीट्यूड या डायरेक्शन देखनी होगी तो कैसे देखेंगे, वही हमें इस पूरे यूनिट में पढ़ना है। तो बेटा अब इसमें सबसे पहला जो है ना, that is first topic, that is Biot Savart law. Biot Savart law, Biot Savart law जो है एक फंडामेंटल लॉ है। अच्छा है क्या ये लॉ? सबसे पहले it is used to determine the strength of magnetic field at a point due to current carrying conductor. आपने ये पढ़ा है लोअर क्लासेस से कि अगर मेरे पास कोई करंट कैरिंग कंडक्टर है, टेंथ क्लास में पढ़ चुके हैं, और इसमें करंट फ्लो हो रही है आई, तो इस करंट कैरिंग कंडक्टर की वजह से मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होता है, ठीक है। तो अगर मुझे मान लो मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे इस पॉइंट पी पे यहाँ पे निकालना होगा मैग्नेटिक फील्ड, मैं कैसे निकालूंगा ये मैग्नेटिक फील्ड? तो उसी के बारे में बेसिकली बायोट और सवार्ट लॉ, Biot-Savart लॉ है। ये वो लॉ है जिससे हमें पता चलता है कि कोई भी करंट कैरिंग कंडक्टर कितना मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करता है, ठीक है। कैसे उस मैग्नेटिक फील्ड को हम कैलकुलेट करेंगे। This is what Biot-Savart law in reality says, है ना, यानी how to determine the magnitude of magnetic field at a particular point due to current carrying conductor, है ना। मैं आपको बोलूँ कि बेटा आपके रूम में अभी वायर्स हैं, करंट फ्लो हो रही है, ठीक है, तो वो उनमें अगर करंट फ्लो होता है तो मैग्नेटिक फील्ड भी आपके रूम में है। ज़रा मुझे बताओ आप कैसे निकालोगे मैग्नेटिक फील्ड कितना है उन वायर्स की वजह से जो आपके कमरे में है। तो आप यूज़ कर सकते हो इसी लॉ को, Biot-Savart लॉ को। देखो क्या है, मान लो ये हमारे पास एक आर डी टी डी एक वायर है, इस तरह से एक वायर हमने कंसिडर की हुई है और इस वायर में करंट फ्लो हो रहा है आई, और मुझे इस पॉइंट पी पे मैग्नेटिक फील्ड निकालना है, ठीक है। हम क्या करेंगे, इस पूरी वायर के ऊपर हम एक छोटा सा पोर्शन सिलेक्ट करेंगे A B, okay, I have not written it but you will write it, A B, छोटा सा पोर्शन यहाँ पे, और इस पोर्शन की हम लोग जो लेंथ है ना, मतलब छोटी सी लेंथ, हम इसको मान के चलेंगे कि इसकी लेंथ डी एल है, है ना। तो ये छोटा सा पोर्शन, इसमें करंट फ्लो हो रही है आई और इसकी लेंथ क्या है डी एल, छोटा सा वायर का एक टुकड़ा जिसमें करंट फ्लो हो रही है आई और इसका लेंथ डी एल है। इसको बेटा पढ़ते हैं करंट एलिमेंट। क्या बोलते हैं इसको? Current element. So when current flows through a small portion of wire, तो इसको हम करंट एलिमेंट मानते हैं, और इस करंट एलिमेंट को फिजिक्स में वेक्टर माना जाता है। अब पूछोगे सर कैसे, इसकी डायरेक्शन कहाँ से अगर ये वेक्टर है, टेंजेंट एक बना सकते हो आप, तो करंट एलिमेंट की डायरेक्शन क्या होती है? टेंजेंशियल, है ना। मान लो यहाँ पे एक वायर है, मैंने मुझे यहाँ पे एक छोटा सा पोर्शन सेलेक्ट करना है, ये करंट एलिमेंट हो गया। अब मुझे इस करंट एलिमेंट की डायरेक्शन निकालनी है तो टेंजेंशियल हो जाएगी इसकी डायरेक्शन ऐसे करके, ठीक है। तो Biot-savart का क्या कहना था? उनका कहना था कि पहले तो आप छोटा सा पोर्शन इस वायर में करंट ये सिलेक्ट कर लो जिसमें करंट फ्लो हो रही है आई और जिसकी लेंथ डी एल है, एक करंट एलिमेंट आप बना लो। अब मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा due to this current element, इस करंट एलिमेंट की वजह से कितना मैग्नेटिक फील्ड होगा यहाँ पर, उसको मान लेते हैं डी बी। देखो मैं फिर से समझा रहा हूँ, हमें इस पूरी वायर के थ्रू करंट पास करवाना है, देखना है कि इस पूरी वायर से कितना मैग्नेटिक फील्ड बनेगा इस पॉइंट पे एट the distance are. लेकिन Biot-savart क्या कहता है, पहले तो आप छोड़ो पूरी वायर का कैसे निकालेंगे वो छोड़ो, पहले आप क्या करो काम, इस वायर के ऊपर एक छोटा सा पोर्शन सेलेक्ट करो जिसमें करंट आए और लेंथ जिसकी डी एल हो, मतलब करंट एलिमेंट आप चूज़ कर लो, ठीक है। अब इस करंट एलिमेंट की वजह से कितना मैग्नेटिक फील्ड होगा इस पॉइंट पी पे, उसको मान लेते हैं डी बी। अब देखो Biot-savart law, Biot-savart law कहता है कि ये जो मैग्नेटिक फील्ड इस करंट एलिमेंट की वजह से बनेगा, छोटा सा करंट एलिमेंट है, इसकी वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड बनेगा वो डायरेक्टली डिपेंड करेगा, directly proportional to length of the current element, वो डिपेंड करेगा डायरेक्टली कि इस करंट एलिमेंट की लेंथ कितनी है। मतलब अगर ये करंट एलिमेंट ज़्यादा बड़ा है तो मैग्नेटिक फील्ड ज़्यादा, कम बड़ा है, कम छोटा है तो मैग्नेटिक फील्ड की भी कम। मतलब D B is directly proportional to D L, इस करंट एलिमेंट की लेंथ पे वो मैग्नेटिक फील्ड डिपेंड करेगा। दूसरा, वो मैग्नेटिक फील्ड डिपेंड करेगा कि इस करंट एलिमेंट में कितनी करंट फ्लो हो रही है, D B is directly proportional to I, current कितनी फ्लो हो रही है। देखो करंट एलिमेंट सिलेक्ट किया, उसकी वजह से कितना मैग्नेटिक फील्ड बनेगा वो डिपेंड करेगा कि इस करंट एलिमेंट की लेंथ कितनी है, वो डिपेंड करेगा इस करंट एलिमेंट में करंट कितनी है, है ना, how much current is generated inside the current element. तीसरा, वो इनवर्सली डिपेंड करेगा आर स्क्वायर पे। ये तो आप आराम से समझ जाओगे कि आर स्क्वायर डिपेंडेंस क्या है इतना सा, है ना। आर ज़्यादा होगा मतलब D B is inversely proportional to R square. R ज़्यादा होगा मतलब दूर जब हम जाएंगे कंडक्टर से, डी बी कम होगा मतलब मैग्नेटिक फील्ड कम होगा, है ना। अगर आप 10 सेंटीमीटर दूर देखोगे मैग्नेटिक फील्ड ज़्यादा होगा, अगर आप 100 सेंटीमीटर दूर देखोगे तो मैग्नेटिक फील्ड तो ऑब्वियसली कम होगा, है ना। और आखिर पे ये मैग्नेटिक फील्ड डिपेंड करता है साइन ऑफ थीटा पे। अभी पूछोगे सर थीटा क्या है, ये जो वेक्टर are हमने यहाँ से बनाया और जो करंट एलिमेंट है, करंट एलिमेंट और वेक्टर are के बीच वाला ये जो एंगल यहाँ पे है थीटा है, इस साइन थीटा पे डिपेंड करता है मैग्नेटिक फील्ड, है ना। अब फिर से सुनो, जो मैग्नेटिक फील्ड इस करंट एलिमेंट की वजह से होगा वो डिपेंड करेगा करंट एलिमेंट की लेंथ पर, करंट एलिमेंट में कितना करंट फ्लो हो रहा है उस पर, है ना, और इन्वर्सली डिपेंड करेगा डिस्टेंस पे, ज़्यादा दूर होंगे तो मैग्नेटिक फील्ड कम होगा, और आखिर पे डिपेंड करेगा साइन ऑफ the angle पे। कौन सा एंगल? जो करंट एलिमेंट और पोजीशन वेक्टर के बीच में है, है ना। चलो इन चारों को कंबाइन करके लिखते हैं, याद रखना है D L I R square और साइन थीटा, ठीक है, इनको कंबाइन करके लिखते हैं।
So let's combine them one by one, okay, combining them all. तो you will get dB is directly proportional to I, dB is directly proportional to dl, dB is directly proportional to sin theta and inversely proportional to r square, ठीक है। ये आ गया पूरा का पूरा, ठीक। अब इस प्रोपोर्शनलिटी को हटा के यहाँ पे कांस्टेंट लगाते हैं k, k is the constant of proportionality. अच्छा, अगर मैं इस के का वैल्यू देखूँ ना, वो डिपेंड करता है मीडियम पर सबसे पहले, जिस तरह इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में इलेक्ट्रोस्टैटिक कांस्टेंट मीडियम पे डिपेंड करता था, ये मीडियम पे डिपेंड करता है। और इसका वैल्यू होता है mu naught by four pi. Mu naught को बोलते हैं एब्सोल्यूट परमिबिलिटी, ये बराबर वैसे है जैसे absolute permittivity, absolute permeability of free space, इसके बारे में हम बात करेंगे, मैं समझाता हूँ। मान लो अगर आपके पास कोई मीडियम है, ऐसे ऐसे करके कोई मीडियम है, अब आप देखोगे कि इसमें कितना मैग्नेटिक फील्ड है। Let us suppose B M is the magnetic field inside the medium, है ना। अच्छा, परमिटिविटी हम कैसे डिफाइन करते हैं? परमिटिविटी हम डिफाइन करते हैं ऐसे, परमिटिविटी को डिफाइन करते हैं ऐसे कि इस मैग्नेटिक फील्ड मीडियम में कितना मैग्नेटिक फील्ड है डिवाइड बाय फ्री स्पेस में कितना होगा, है ना। जैसे हमने परमिटिविटी डिफाइन किया था, परमिबिलिटी को हम ऐसे डिफाइन करते हैं। और इसका वैल्यू जो होता है ना, वो होता है four pi into ten power minus seven tesla metre per ampere या वेबर मीटर पर एम्पेयर। वेबर के बारे में भी डिस्कस करेंगे, मैग्नेटिक फील्ड का एक यूनिट है। अच्छा, अब अगर इस म्यू नॉट को हम फोर पाई से डिवाइड करेंगे तो फोर पाई हो जाएगा ना कैंसिल, बचेगा टेन पावर माइनस सेवन। तो mu naught by four pi का value ten power minus seven, mu naught का value four pi into ten power minus seven है ना। तो इस mu naught by four pi K का वैल्यू आप इस इक्वेशन में डाल दो वापस, तो बचेगा D B is equal to mu naught by four pi I D L sine theta by R square, ठीक है। ये बन गया बेटा Biot-savart लॉ। इस छोटे से करंट एलिमेंट की वजह से कितना मैग्नेटिक फील्ड होगा। उसके बाद आपको पता है अगर आपको टोटल मैग्नेटिक फील्ड निकालना है क्या करोगे आप, हाँ इंटीग्रेशन, ठीक है, अगर टोटल वायर की वजह से निकालना है। चलो पहले हम इस Biot-savart लॉ को वेक्टर फॉर्म में लिखते हैं। चलो जहाँ से मैग्नेटिक फील्ड है वहाँ से मान लेते हैं यूनिट वेक्टर है आर आर कैप, तो vector D B is equal to mu naught by four pi I D L sine theta by R square और साथ लास्ट पे आर कैप। आर कैप पता है ना, vector A is equal to magnitude और साथ में हाँ ए कैप, पता है कि नहीं? हाँ भूल जाओ भूल जाओ, क्या फ़र्क पड़ता है, ए कैप, ठीक है। Vector A is magnitude of A multiplied A cap, है ना। फिर आपको पता है आर कैप का वैल्यू क्या होता है, आप देखो mu naught by four pi, यहाँ पे देखो ये I D L sine theta और आर कैप है, मैं इसको लिख सकता हूँ I D L cross R cap, है ना, क्यों? क्योंकि ए क्रॉस बी होता है ना, ए बी साइन थीटा, तो इस I D L को ए मानो, आर कैप को बी मानो और साइन थीटा हो गया ए बी साइन थीटा, वही हो गया ए क्रॉस बी, नीचे आर स्क्वायर। फिर आपको पता है आर कैप का वैल्यू होता है आर बाय are, यहाँ पे आएगा आर कैप के बदले आप दोगे ये वैल्यू, ठीक है, ये आएगा आर और नीचे जो R R R square already, नीचे एक और आएगा तो it will be R cube.
है ना? तो ये मैंने लिखा है mu naught by four pi I D L cross R by R cube. ये है वेक्टर फॉर्म। किसकी वेक्टर फॉर्म? Biot-Savart लॉ की वेक्टर फॉर्म, ठीक है। अब देखो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन क्या होगी, वो तो आपको क्लियर कट समझ आ रहा होगा कि डी बी में डी एल क्रॉस आर लिखा हुआ है, डी एल क्रॉस आर मतलब करंट एलिमेंट और पोजीशन वेक्टर को क्रॉस प्रोडक्ट मार लो तो आपको डायरेक्शन मिल जाएगी मैग्नेटिक फील्ड की, cross product of D L and R. Direction of magnetic field can be determined by cross product of D L and R. तो अभी मैं जैसे मैं बोला था टोटल मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा, इंटीग्रेशन, हम्म, वो तो हमने मैग्नेटिक फील्ड देखा था एक करंट एलिमेंट की वजह से, टोटल में होगी इंटीग्रेशन। ये फॉर्मूला याद रखना, करंट का value in terms of current density बोला है मैंने, ठीक है। तो Biot-Savart लॉ को फिर से देखते हैं। Biot-Savart लॉ क्या कहता है कि अगर आपके पास कोई कंडक्टर है उसमें करंट फ्लो हो रही है आई, आपको उसका मैग्नेटिक फील्ड निकालना है, उस पर आप एक करंट एलिमेंट सिलेक्ट करो आईडीएल, ठीक है। फिर आईडीएल का मैग्नेटिक फील्ड जो होगा वो डिपेंड करेगा length of the current element पे, डिपेंड करेगा मैग्नेटिक करंट कितना है उस करंट एलिमेंट में, इनवर्सली डिपेंड करेगा आर स्क्वायर पे और साइन थीटा पे। सारे फैक्टर्स को कंबाइन करके आप ये वाली फार्मूला ऑब्टेन कर सकते हो। D B is mu naught by four pi I D L sine theta by R square. इसका वैल्यू ये हो गया आपका Biot-Savart लॉ। ये हो गया करंट एलिमेंट की वजह से कितना मैग्नेटिक फील्ड होगा। टोटल मैग्नेटिक फील्ड तो आपको पता ही है, that will be the addition of all the magnetic fields, ठीक है। तो इंटीग्रेशन करेंगे, ठीक है। ये हो गया यहाँ तक क्लियर। अब बेटा अब हम आते हैं Biot-Savart लॉ की एप्लीकेशन पर। इस लेक्चर में मैं खाली आपके साथ एक एप्लीकेशन डिस्कस करूंगा, ठीक है। नेक्स्ट में हम बाकी करेंगे। Magnetic field due to infinite long straight wire. हमें एक लॉन्ग स्ट्रेट वायर है, इनफाइनाइटली लॉन्ग स्ट्रेट वायर है, लॉन्ग वायर स्ट्रेट वायर, उसमें हमें करंट फ्लो हो रहा है। अब हमें उसकी वजह से देखना है मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा। ये मान लेते हैं कि ये वायर है जिसमें करंट फ्लो हो रही है आई, है ना, और हमें मैग्नेटिक फील्ड निकालना है इस पॉइंट पी पे, यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस को एक्स मान लेते हैं। अच्छा, इस एंड को वायर के इस एंड को ज्वाइन करो यहाँ, तो एंगल देखो थीटा टू है। इस एंड को ज्वाइन करो यहाँ, एंगल देखो थीटा वन है। क्लियर हो रहा है ना? अब क्या प्रोसीजर है Biot-Savart लॉ क्या कहता है, आप क्या करो, सबसे पहले करंट एलिमेंट तो चूज करो। चलो किया करंट एलिमेंट चूज यहाँ से यहाँ तक, आईडीएल करंट एलिमेंट चूज किया। इस पॉइंट पी को करंट एलिमेंट के साथ मिला दो। करंट एलिमेंट के करंट एलिमेंट की डिस्टेंस कितनी होती है पॉइंट पी से, आर। याद नहीं है तो अभी वाले देखो, करंट एलिमेंट की डिस्टेंस कितनी ली थी हमने पॉइंट पी से, आर। करंट एलिमेंट और पॉइंट पी के बीच में डिस्टेंस are थी, है ना, हमेशा करंट एलिमेंट और पॉइंट पी के बीच में डिस्टेंस are. तो यहाँ पर भी same to same current element और पॉइंट पी के बीच में डिस्टेंस are, ठीक है बेटा।
और ये जो एंगल यहाँ पे मैं मान के चलूँगा ना, ये थीटा है। देखो कंफ्यूज नहीं होना, थीटा वन क्या है? इस एंड के साथ एंगल पी का, थीटा टू क्या है? इस एंड के साथ एंगल, और थीटा क्या है? इस करंट एलिमेंट के साथ एंगल। और यहाँ पर मान लेते हैं फाई, फाई किस किस के बीच में एंगल है? फाई तो एक आइडियल, आइडियल तो यहीं से होगा ना, ऊपर से ही होगा आइडियल, I D L, I D L और आर के बीच में जो एंगल है that is phi है ना। देखो I D L यहाँ से और आर के बीच में जो एंगल है that is phi. ठीक है बेटा, हाँ तुम लोग बड़े चालाक हो। देखो तो इस करंट एलिमेंट की वजह से मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा उस पॉइंट पे, उसको Biot-savart लॉ से मेजर किया जा सकता है। D B is mu naught by four pi I D L sine theta नहीं फाई यहाँ पे, क्यों? क्योंकि फाई है ना एंगल I D L और आर के बीच में एंगल फाई है, तो फाई बार स्क्वायर। अब यहाँ पे मैथमेटिक्स स्टार्ट है। अब देखो इस ट्रायंगल में पी ओ सी, ये वाला ट्रायंगल पी ओ सी, इस ट्रायंगल में चाहे आप साइन फाई का वैल्यू निकालो या चाहे आप कॉस थीटा का वैल्यू निकालो, समझ रहे हो, साइन फाई का वैल्यू या कॉस थीटा का वैल्यू, दोनों का वैल्यू आएगा perpendicular by hypotenuse x by R. मैं बोल रहा हूँ चाहे इसमें आप कॉस थीटा का वैल्यू निकालो या साइन फाई का, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, दोनों का वैल्यू क्या आने वाला है, सेम ही आने वाला है, एक्स बाय are है ना। देखो एक्स हो गया बेस, are हो गया हाइपोटेनस, तो ये हो गया कॉस थीटा। तो क्या आएगा, आर को कैसे लिख सकते हैं, इस कॉस थीटा को नीचे लेके आओ, R is equal to x by cos theta, तो ये आर का वैल्यू निकला। याद रखना इस आर का वैल्यू हमें फिर यहाँ पे यूज़ भी करना है। अच्छा इसी ट्रायंगल में tan theta का वैल्यू निकालो, perpendicular, perpendicular L divide by base, base यहाँ पे एक्स, एल बाई एक्स, तो एल का वैल्यू क्या आएगा, एक्स tan theta. लेकिन हमें एल के वैल्यू के साथ कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि हमें एल नहीं चाहिए, हमें डी एल चाहिए। यहाँ पे देखो डी एल, तो हम इस एल की करेंगे डिफ्रेंसिएशन, एल की डिफ्रेंसिएशन करेंगे, एल है डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो क्या बनेगा डी एल, वही तो हमें चाहिए मेन फार्मूला इक्वेशन वन में। चलो इंटीग्रेट डिफ्रेंसिएशन कर लेते हैं, देखते हैं क्या आएगा। डिफ्रेंसिएशन एक्स तो अपनी जगह पे रहेगा, tan theta की डिफ्रेंसिएशन क्या होती है, sec square theta with respect to theta. अब जो अभी आपको आर का वैल्यू निकला और जो डी एल का वैल्यू निकला वो आप इक्वेशन वन में डाल दो। I D B is equal mu naught by four pi I D L के बदले आप ये वैल्यू डालोगे, ठीक है, यहाँ पे कॉस थीटा अपनी जगह पे था, ठीक है, divide by R square, R square के बदले आप लिखा ना एक्स बाय कॉस, तो आ गया, ठीक है। तो देखो फिर क्या आएगा, mu naught by four pi I x अपनी जगह पे, ओके एक्स नहीं, एक्स में से एक एक्स नीचे, एक्स स्क्वायर ऊपर एक्स है वो कैंसिल हो जाएगा, नीचे बचेगा एक एक्स, सेक्स स्क्वायर थीटा अपनी जगह पे, कॉस थीटा भी वहीं पे और डी थीटा भी वहीं पे। अच्छा नीचे क्या है, वन बाय कॉस, डिनोमिनेटर में ना वन बाय कॉस बोलते हैं ना सेक, फिर सेक और सेक कैंसिल, क्या बचेगा? Mu naught by four pi I by x ऐसे ही, गुड, और यहाँ से कॉस थीटा डी थीटा, ये हो गया इक्वेशन। ये तो हो गया स्मॉल मैग्नेटिक फील्ड जो एक करंट एलिमेंट जनरेट करता है। टोटल कितना जनरेट करेगा? Total magnetic field will be generated by integration करेंगे, ठीक है। अच्छा, ये लिमिट दिया है मैंने minus theta one theta two, आप समझोगे कैसे। ये करंट एलिमेंट है, ये एलिमेंट है, वायर है, यहाँ पे पॉइंट पी है, यहाँ से हमें स्टार्ट करना है इस वायर के इस एंड से इस वायर के पूरे एंड तक, यहाँ तक जाना है हमें फुल एंड तक, है ना, क्योंकि तभी तो पूरी वायर कवर होगी। इंटीग्रेशन में मकसद क्या है, आपने जितने भी करंट एलिमेंट्स आपके बनेंगे इस वायर पे सारे के सारे कवर हो। यहाँ से एंगल क्या होगा, थीटा वन, और यहाँ से हमने क्या लिया है थीटा टू। सो हमें थीटा वन एंगल को भी लेना है जो इस एंड के साथ है, और थीटा टू एंगल को भी लेना है जो उस एंड के साथ है। अब ये theta two above the axis है, इस एक्सीज के अबो, और ये theta one below the axis है, इसलिए मैंने थीटा वन को नेगेटिव लिया है। सो I will say नीचे से मैं स्टार्ट करूंगा from minus theta one to plus theta two, ठीक है, इंटीग्रेशन। तो mu naught by I D B का वैल्यू डालो यहाँ से, ठीक है, ये ना डी बी का वैल्यू इक्वेशन टू से, तो आई बाई एक्स बाहर और इंटीग्रेशन हो जाएगी कॉस थीटा की, mu naught by four pi I by x बाहर, कॉस थीटा की इंटीग्रेशन साइन थीटा, फिर आप वैल्यू दोगे अपर लिमिट थीटा के बदले थीटा टू, फिर lower limit minus theta one. आपको पता है sine even function odd function है, तो माइनस बाहर निकलेगा यहाँ से और ये बन जाएगा प्लस, माइनस और माइनस प्लस, ठीक है। तो ये आ गया magnetic field due to a straight wire, ये जो मैंने रेड बॉक्स में रखी है, mu naught by four pi I by x sine theta two plus sine theta one, ठीक है भाई, हो गया ना क्लियर। अब देखो, अब यहाँ पे केस है, अगर वायर इन्फानाइट है, इसकी लेंथ इन्फानाइट है, बस ये केस आप समझ जाओ, वायर की लेंथ इन्फानाइट है। चलो मैं समझा देता हूँ आपको एक प्यारे से बोर्ड के ऊपर वायर की लेंथ इन्फानाइट कैसे होगी। सॉरी, ये केमिस्ट्री का था। देखो ये वायर है यहाँ पे ऐसे, इस पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड निकालना है। अगर मैं कहूँ कि वायर की लेंथ फिक्स्ड है तो इस एंगल को देखो, यहाँ से बनेगा थीटा, यहाँ से भी ये बनेगा थीटा वन या थीटा टू, है ना। अगर मैं इसको थोड़ा सा लंबा कर दूँ तो यहाँ से बनेगा फिर एंगल, ये एंगल थोड़ा बढ़ जाएगा, यहाँ से भी मैं लंबा कर दूँ तो एंगल फिर से बढ़ जाएगा, ठीक है। मैं इसको इन्फानाइट बनाना चाहता हूँ तो यहाँ से भी मैं इंक्रीज़ करूँगा, यहाँ से भी मैं इंक्रीज़ करूँगा, कंटिन्यूसली एंगल बढ़ता ही जाएगा। जब भी इन्फानाइट तक चलेगा तो एंगल कितना, इतना बढ़ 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 के यहाँ तक इन्फानाइट पता नहीं कहाँ पे, तो ये एंगल ऑलमोस्ट क्या बन जाएगा 90, और ऊपर वाला एंगल भी क्या बनेगा इन्फानाइट तो बहुत दूर होगा ना ऊपर की तरफ, तो एंगल यहाँ पे बनेगा 90, ठीक है। तो थीटा वन और थीटा टू दोनों 90 बनेंगे। जब वायर इन्फानाइटिवली लॉन्ग होगी तो थीटा वन और थीटा टू 90 बनेंगे, ठीक है। जब थीटा वन और थीटा टू 90 बनेंगे तो आपको इस फार्मूला में थीटा वन और थीटा टू का वैल्यू लिखना है। साइन 90 यानी pi by two, sine 90 pi by two तो हो गया टू आई साइन 90, है ना। साइन 90 वन होता है तो टू आई बाई एक्स आएगा, क्लियर। क्योंकि ये तो साइन 90, ये भी वन, ये भी वन, वन प्लस वन कितना हो गया टू, तो टू आएगा ऊपर बस, बाकी तो सेम ही रहेगा। तो आ गया समझ मैग्नेटिक फील्ड किस तरह से निकाला जा सकता है यूजिंग ए स्ट्रेट वायर, अगर इन्फानाइट लेंथ होगी। आप कभी कभी क्या करते हो, आधा ही क्वेश्चन करके आ जाते हो। हेडिंग देखो क्या है, हेडिंग है इन्फानाइट लॉन्ग स्ट्रेट वायर। आप यहाँ पर इस ब्रैकेट वाली इक्वेशन तक डिराइव करोगे और बोलोगे हाँ सर हमारा तो हो गया, हमने क्वेश्चन किया, यहाँ तक डिराइव करोगे फिर बोलोगे क्वेश्चन हो गया। नहीं, ये बोल रहा है ना इन्फानाइट लॉन्ग है, तो ये केसेस आपको हर हालत में लिखने हैं। मैं आपको एक सजेशन दूंगा, चाहे जब स्ट्रेट कंडक्टर का आ जाए, चाहे आपको केसेस मेंशन हो या ना हो, you write down to be on, just to be on the safe side, okay. अब आते हैं इस पे दूसरा इसका केस, अगर वायर की लेंथ फाइनाइट है, फाइनाइट फाइनाइट केस में मैं आपको थोड़ा समझा देता हूँ फाइनाइट केस में क्या आएगा। मान लो वायर की लेंथ फिक्स्ड है, फाइनाइट है, तो ये पॉइंट यहाँ से जो एंगल होगा ना और यहाँ से जो एंगल होगा, ये दोनों एंगल्स फिक्स्ड होंगे। अगर ये थीटा होगा, ये भी क्या होगा थीटा, क्योंकि मैं इसको मान के चल रहा हूँ ये मिड पॉइंट है। अगर नहीं होगा मिड पॉइंट फिर आपको मेजर करना है। सिंपलेस्ट केस हम ये लेंगे कि ये मिड पॉइंट है, तो ये एंगल भी फिक्स है, ये एंगल भी फिक्स है, थीटा और थीटा दोनों को मानते हैं, तो उसको भी थीटा, थीटा वन और थीटा टू दोनों थीटा के बराबर मान लेते हैं, ठीक है। अच्छा, तो इस वायर में देखो अगर पूरी लेंथ हम इसको मानेंगे एल है, सॉरी ये एल बाई टू नहीं, यहाँ पे एल है पूरी लेंथ, तो यहाँ से यहाँ तक कितना होगा आधा एल बाई टू, और यहाँ से यहाँ तक एल बाई टू। ये थीटा, ये तो एक्स है, ये तो हमने देखा है, और ये आर है। वैसे आप आर का वैल्यू निकाल सकते हो अगर आप लगाओगे कौन सी theorem, Pythagoras theorem, X R का value R square is equal to ये ना hypotenuse square is base square, base क्या है L by two whole square plus perpendicular square that's x square, ठीक है। तो आर का वैल्यू आप यहाँ से L square by four plus x square, R वहाँ पे जाएगा ना रूट बनकर, तो यही वैल्यू आएगा, ठीक है। ये तो ईजी है, ये एल बाई टू है, ये एक्स है, तो आप इस साइड को निकाल सकते हो, ठीक है। तो मैग्नेटिक फील्ड तो हमने अभी पढ़ा कि स्ट्रेट कंडक्टर का इसके बराबर होता है। अब थीटा वन के बदले भी थीटा, थीटा टू के बदले भी थीटा, तो ये आएगा टू आई साइन थीटा, है ना। अब साइन थीटा का वैल्यू क्या होता है, साइन थीटा किसके बराबर होता है भाई, अरे बोलो यार, साइन थीटा किसके बराबर होता है, परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर क्या है? L by two by hypotenuse, hypotenuse तो है आर, है ना, एल बाई टू परपेंडिकुलर है और हाइपोटेनस आर है। बस एल बाई टू को अपनी जगह पे लिखा और आर के बदले हमने वैल्यू डाल दिया वो वाला। फिर क्या है, एल बाई टू, यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करो, फोर इंटू एक्स हो गया ना, फोर एक्स स्क्वायर, नीचे ना डिनोमिनेटर रूट में four x square plus L square by whole two है ये, L square by whole two, हाँ, क्योंकि फोर आप बोलोगे सर डिनोमिनेटर फोर था ना, रूट की वजह से वो टू आ गया, टू और टू कैंसिल, ठीक है। तो ये बना magnetic field due to the fixed conductor, हो गया। चलिए ठीक है, ये हो गया Biot-savart लॉ और इसकी एक एप्लीकेशन। अब इसकी दूसरी एप्लीकेशन या तीसरी एप्लीकेशन पे हम कल बात करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में इंशाल्लाह। हाँ, if you have got any confusion you can say. And, uh, sorry for one more thing कि, uh, लेक्चर शॉर्ट नहीं बन पा रहे हैं, ठीक है, जैसा कि आपने बोला था कि lecture should be short, but they are, they are not getting short. It is because, uh, topic को थोड़ा एक्सप्लेन करने में टाइम लगता है। अब जो टॉपिक जितना बड़ा है उसको उसी तरीके से एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। ओके, एनीवेज, uh, I guess कि you people can just, uh, bear it, हाँ, इतना तो बर्दाश्त कर ही सकते हो। चलिए ठीक है, will meet in next lecture, till then फ़ी अमान अल्लाह।